राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं, माँ बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं अपनी वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ पितृपक्ष में आने वाली इंदिरा एकादशी कब है, पूजा विधि और व्रत का पारण कब होगा। बंधुओं, आप सभी जानते हैं एकादशी तिथि भगवान विष्णु को समर्पित है और आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की इंदिरा एकादशी कब है, मैं आपको बताने जा रही हूँ। बंधुओं, वैसे तो साल में आने वाली सभी एकादशियों का महत्व बहुत अधिक है, परंतु आश्विन मास के कृष्ण पक्ष में आने वाली एकादशी बहुत खास है। इंदिरा एकादशी हर साल आश्विन मास के कृष्ण पक्ष में आती है। इसे एकादशी श्राद्ध भी कहा जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पितृपक्ष में पड़ने वाली इंदिरा एकादशी का व्रत रखने से भगवान विष्णु बहुत प्रसन्न होते हैं और उनकी कृपा प्राप्त होती है। इस साल पितृपक्ष में इंदिरा एकादशी कब है? बंधुओं, इस साल इंदिरा एकादशी का व्रत 10 अक्टूबर मंगलवार को रखा जाएगा। बंधुओं, एकादशी तिथि 9 अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट पर शुरू होगी और 10 अक्टूबर को दोपहर तीन बजकर आठ मिनट पर समाप्त होगी। उदय तिथि में इंदिरा एकादशी का व्रत 10 अक्टूबर मंगलवार को ही रखा जाएगा। बंधुओं, इंदिरा एकादशी व्रत का पूजा मुहूर्त क्या होगा? 10 अक्टूबर 2023 मंगलवार को सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर आठ मिनट तक होगा। दूसरा पूजन का शुभ मुहूर्त बारह बजकर आठ मिनट से एक बजकर पैंतीस मिनट तक होगा। शाम का पूजन मुहूर्त तीन बजकर तीन मिनट से चार बजकर तीस मिनट तक होगा। बंधुओं, इंदिरा एकादशी व्रत की पूजा विधि क्या होगी? एकादशी के दिन प्रातःकाल जल्दी उठें, स्नान आदि से निवृत्त हो जाएं और घर के मंदिर में भगवान विष्णु के समक्ष खड़े होकर दाहिने हाथ में जल और फूल लेकर संकल्प लें और जल भगवान के समक्ष छोड़ दें। फिर भगवान की षोडश उपचार पूजा करें। भगवान को पुष्प और तुलसी दल अर्पित करें। संभव हो सके तो इस दिन व्रत अवश्य करें। एकादशी व्रत की कथा सुने, भगवान विष्णु के 108 नाम सुने, भगवान की आरती करें, भोग लगाएं।
इस बात का विशेष ध्यान रखें कि इस दिन सिर्फ सात्विक वस्तुओं का ही प्रयोग करें। भोग में तुलसी को अवश्य अर्पित करें। कहा जाता है तुलसी के बिना भगवान विष्णु भोग नहीं लगाते। इस पावन दिन भगवान विष्णु के साथ साथ माता लक्ष्मी की पूजा भी अवश्य करें। इस दिन भगवान का अधिक से अधिक नाम सुमिरन लें। एकादशी व्रत का पारण 11 अक्टूबर 2023 को बुधवार को करें। व्रत पारण का शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर उन्नीस मिनट से सुबह आठ बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। पारण के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय शाम पाँच बजकर सैंतीस मिनट रहेगा। बंधुओं, एकादशी के दिन भूल कर भी कुछ गलतियों को ना करें। बंधुओं, एकादशी के दिन किसी का दिल ना दुखाएं। एकादशी के दिन जीव हत्या ना करें। एकादशी के दिन ना तो बाल कटवाएं और ना ही बालों को धोएं। एकादशी के दिन नाखून भी ना काटें। एकादशी के दिन गाय को हरा चारा या फल अवश्य दें, क्योंकि इंदिरा एकादशी पितृपक्ष में पड़ने वाली एकादशी है। इस दिन यदि आप पितरों के निमित्त गाय को हरा चारा या कोई फल खिलाएंगे तो आपके पितर प्रसन्न होकर आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ-साथ शेयर अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे जरूर लिखें। धन्यवाद।